Ball point pen नाम तो सुने ही होंगे, यह है Ball Point Pen. आजकल मार्केट में 99% बॉल पेन जो अवेलेबल है वो Ball Point Pen ही है। तुम यूज़ जो कर रहे हो वो ही हाथ में तुम्हारा Ball Point Pen है। पर ये Ball Point Pen काम कैसे करता है, इसके पहले किस किस तरह का पेन था, ये पेन जो है वर्क करते वक्त कैसे हम लोगों को बिल्कुल साफ सुथरा पहले से दिखता है। चलो इन सारे सवालों का जवाब मैं इस वीडियो के लास्ट लास्ट तक दे दूंगा। वीडियो को बिना स्किप किए हुए ध्यान से देखना, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलो स्टार्ट करता हूँ आज का ये वीडियो। हेलो एवरीवन, मैं हूं अनीस और आप देख रहे हो Marvellous Education. जैसा कि मैंने प्रॉमिस किया है कि आज मैं आपको बताने वाला हूँ Ball Point Pen के बारे में। Ball Point Pen कहने का मतलब ये है कि ऐसा पेन जिसके अंदर आगे अगर मैं देखूँ नीडल के पास तो यहाँ पर होता है अवेलेबल एक छोटा सा बॉल जो कंटिन्यूअस रोल करता है और इंक को हमारा इसके इंक अंदर साइड रिजर्वायर से हमारा बॉल उस पेपर तक पहुँचाने का काम करता है। तो देखते हैं हम लोग इसका पहले स्ट्रक्चर कैसा दिखता है हमें अगर Ball Point Pen को देखेंगे तो। तो स्ट्रक्चर को समझने से पहले मैं थोड़ा सा बता देता हूँ कि Ball Point Pen को आने से पहले हमारा जो वर्किंग था पेन का थोड़ा अलग तरीके से था। वो कौन कौन पेन था? सबसे पहला पेन जो अवेलेबल था मार्केट में उसको हम लोग कहते थे quick quill pen. Quill pen कहने का मतलब है मोर का पंख जैसा होता था, जैसा कि देख लो साइड में फिगर में मैं दिखा दिया हूँ, इसी की तरह एकदम दिखता था। इसमें क्या करते थे, कंटिन्यू हम लोग उस मोर के पंख को बाहर निकालते थे और ले जाके इंक में डुबो कर अगर पेपर पर रगड़ते थे, फिर इंक खत्म, फिर से इंक में इंक में डुबोना है, लिखना है, फिर इंक में डुबोना है और लिखना है, कंटिन्यू ऐसे यूज करता था लोग। अब समस्या ये हुआ कि बार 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 इंक में डुबोना बड़ा मेहनत वाला काम होता है। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए फिर दूसरा पेन आया जिसका नाम हम लोग दिए फाउंटेन पेन। फाउंटेन पेन में क्या होता था, इंक पहले से भरा होता था और उसको कंटिन्यू हम लोग उसके पेन पे, पेपर पर रगड़ते थे और प्रॉब्लम बार बार डुबोने वाला सॉल्व हो गया। पर उसके अलावा भी बहुत सारा प्रॉब्लम आ गया। वो प्रॉब्लम क्या था, जैसे ही पेन उस पेपर पे लिखते थे तो सूखने में बड़ा टाइम लगता था। तो ये दोनों समस्या को सॉल्व करने के लिए हम लोग एक नया पेन का इन्वेंशन किए। नया पेन वो कौन था? वो था हमारा Ball Point Pen. समझते हैं Ball Point Pen का अब हम लोग वर्किंग कैसे था, इस सारे प्रॉब्लम को कैसे उसने सॉल्व करा, इसको देखते हैं। Ball Point Pen देखने में कुछ ऐसा लगता है। इसमें दो पार्ट होता है, ऊपर जिसको बोलते हैं रिजर्वायर और नीचे जिसको बोलते हैं सॉकेट। रिजर्वायर के अंदर देखेंगे तो इसमें इंक को भरते हैं और इंक के टॉप पे हम लोग रखते हैं ग्रीस या सिलिकॉन का सब्सटेंस। इसका काम क्या होता है, अगर मान लो पुराना पेन देखोगे ना तो उसमें क्या होता था कि जब इंक खत्म होता था तो साइड साइड में इंक हल्का हल्का लगा रहता था, बड़ा ध्यान से एकदम धूपा में करके देखना पड़ता कितना इंक बचा हुआ है। क्यों? क्योंकि वो क्लीन उसके अंदर से सफाई नहीं कर रहा था। अब ये ग्रीस और सिलिकॉन आने की वजह से क्या होता है, इंक बड़ा साफ साफ उसके अंदर से कंटिन्यू रिजर्वायर को नीचे की तरफ साफ करता चलता है। इसके अंदर जो हम लोग इंक डालते हैं वो एक्चुअली में अलग तरह का होता है। ये इंक जो नहीं, इंक का पेस्ट होता है। इंक के पेस्ट मतलब कुछ अलग अलग चीज़ें मिक्स होता है, वो अलग अलग चीज़ें क्या क्या मिक्स होता है। तो इंक का पेस्ट बनाने के लिए 25 से 40% तक इंक लेते हैं, उसके अंदर बेंजाइल अल्कोहल या फिर उसका आईयूपीएसी नेम फेनॉल इथेल, इथेनॉल होता है, इसको उसके अंदर ऐड कर देते हैं। साथ में कुछ ऑयल्स भी डालते हैं। ऑयल इन दोनों का, इस दोनों का काम ये होता है कि इंक को बड़ा स्मूथली एकदम स्मूथनेस दे दे, ताकि अगर बॉल के पास रोटेट जब बॉल करे तो आसानी से रोटेट करता रहे। और दूसरा हमारा ये जैसे ही अल्कोहल अगर एयर के टच में आया तो कंटिन्यू एयर से रिएक्ट करके वो जल्दी से सूख जाता है। इंक पेपर पे आया तो जल्दी से सूख जाएगा इस केमिकल की वजह से। अब ये तो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया कि जल्दी से इंक हम हम लोग जैसे ही उस पे पेपर पे लिखेंगे तो फूंक के सुखाने का जरूरत नहीं है, जल्दी से सूख जाएगा। अब इसके बाद हम लोग नेक्स्ट देखते हैं कि ये हमारा वर्किंग कैसे करता है, टिप पे कैसे रोल करता है और कैसे वर्क करता है। तो जैसे देखो यहाँ सॉकेट एक होता है, सॉकेट मतलब इस सॉकेट के अंदर एक छोटा सा बल्ब रहेगा और वहीं रोटेट करेगा। ऊपर साइड बल्ब ये जो टच होता है इस रिजर्वायर के इंक के साथ और नीचे साइड पेपर के साथ, और जैसे ही पेन से ऐसा हम लोग रगड़ते हैं तो ये अंदर ही रोल करता है और रोल करके ये हमारा पेन, पेन का जो बॉल है वो कंटिन्यू पेपर पे लिखने का काम करता है। देखो इसका कुछ स्ट्रक्चर अगर जूम करके मैं बनाऊंगा तो ऐसा दिखेगा। इसके अंदर ऊपर साइड हमारा आगे का ये टिप है, जहाँ से जब तुम आगे से जो टिप देखते हो जो मेटल का बॉडी का बना होता है वो ऐसा कुछ बना होता है। साइड साइड में थोड़ा सा ये मेटल चौड़ा होता है और बीच में ऐसा इंक भरा होता है। लास्ट में हमारा आता है ये इंक जंक्शन के पास। इंक जंक्शन के पास जैसे ही इंक आया तो इंक जंक्शन के आने के आने के बाद वहाँ पे छोटा सा एक स्पेस होता है जिसको हम लोग बोलते हैं, मतलब ये बॉल का सॉकेट बोलते हैं। उस बॉल के सॉकेट के अंदर उतना ही स्पेस होता है जितने में थोड़ा सा इंक साइड साइड से रहे और बीच में वो बॉल रोल कर सके, बस इतना स्पेस होता है। और जैसे ही ऊपर से इंक आया, ग्रेविटी की वजह से खींचकर नीचे की तरफ आया। अब देखना कभी भी हम लोग ऐसा करके पेन नहीं यूज करते हैं, नीचे की तरफ ऐसा करके यूज़ करते हैं। ऐसा करके यूज़ करते हैं तो इंक जो है नीचे की तरफ आता है और जैसे ही पेन को ऐसा घिसते हैं तो नीचे वाले पोर्शन से ये इंक जो है कंटिन्यू इसके चारों तरफ रोल लगा रहता है और पेन से हम लोग लिख पाते हैं। तो ये था वीडियो हमारा Ball Point Pen के ऊपर। ऐसे और भी वीडियो चाहते हो तो आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है कौन से टॉपिक पर आपके वीडियो चाहिए, और ये वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट में जरूर बताना कि कितना अच्छा लगा। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।